नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Layer3 Education में। और आज का मॉक टेस्ट है नंबर 15 का, यानी कि इससे पहले 14 मॉक टेस्ट हो चुके हैं जो डेली आपके सुबह 7 बजे आ जाते हैं। चलिए आज के इस वीडियो में बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपका पेडागोजी से रिलेटेड है, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि योजना एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है जिसे मन लगाकर सामाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है। गणित शिक्षण की योजना विधि की उक्त परिभाषा किसने दी है? Kilpatrick, Thorndike, Crow and Crow या स्किनर? इन चारों में से किसने दी है? पहले क्वेश्चन का आप आंसर कर लीजिए, फिर मैं उसके बाद बताता हूँ। तो ये जो परिभाषा है ये दी थी किलपैट्रिक ने। किसने दी थी? किलपैट्रिक ने। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 लेते हैं। देखिए पैटर्न वाले क्वेश्चन की मांग करी थी किसी ने, कमेंट बॉक्स में लिखा था, और जो लोग कमेंट करते हैं उनका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। काफ़ी अच्छे कमेंट करते हैं, मैं डेली पढ़ता भी हूँ, है ना। चलो तो इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करना, पैटर्न को पहचान कर आगे की संख्या बताना, यानी कि 6 आया, फिर 3 आया, फिर 3 आया, फिर 6, फिर 24, तो यहाँ क्या आएगा? तो आपको बताना है 184 आएगा, 186 आएगा, 190 आएगा या 192 आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर आप बता दीजिए, फिर मैं इसके बाद इसका सॉल्यूशन करवाता हूँ। चलिए इसमें क्या होगा, देखिए मैं बताता हूँ क्या हुआ। <clears throat> सबसे पहले 6 में उसने इंटू किया हाफ का, यानी कि आधे का, तो आंसर आया 3, ठीक है। फिर 3 में इंटू किया 1 का, तो आंसर आया 3। तो यहाँ से आधे का इंटू किया, यहाँ 1 का, तो अब देखना अब इंटू करेगा 2 का, किसका, यानी कि आधे का डबल था 1, फिर 1 का डबल 2, तो 3 दूनी 6, फिर 6 का इंटू करेगा वो तीन, अ, 4 में, कहीं में करेगा 4 में, क्योंकि 2 का डबल जो है 4 है, छः चौक चौबीस। तो अब देखा आपने कि आधे से डबल हुआ 1, 1 से डबल हुआ 2, 2 से डबल हुआ 4, तो 4 से डबल होगा कितना 8, तो 24 में इंटू कहीं का हो जाएगा 8 का, तो 8 का इंटू करेंगे 8 चौक बत्तीस का 2, हासिल लगा 3, 8 दूनी 16 और 3 19, यानी कि 192 कहाँ दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से सेकंड क्वेश्चन सोल्व हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरे नंबर का क्वेश्चन लेते हैं। आज क्वेश्चन मैंने बहुत ही अच्छे अच्छे निकाले हैं, सारे क्वेश्चन मज़ेदार हैं। चलिए ये क्वेश्चन पढ़िएगा, देखें क्या लिखा हुआ है कि यह वास्तविक है कि गणित को बहुत से छात्र कठिन समझते हैं। ये वाक्य में वास्तविक है <laughs> अगर देखा जाए तो, हाँ। अतः स्कूल एवं शिक्षक द्वारा ठोस कदम उठाए जाने चाहिए कि जिससे छात्रों के गणित के स्तर को बढ़ाया जा सके। उपरोक्त दृष्टिकोण है, किसका दृष्टिकोण है ये? माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का, मुदालियर आयोग का, शिक्षा नीति 1986 का या राधाकृष्णन का। तो यहाँ वास्तविक है, गणित को बहुत साथ कठिन समझते हैं, ये जो <clears throat> दृष्टिकोण है ये किसका है? इसका आंसर आप लोग लगा लीजिए, फिर मैं इसका करेक्ट आंसर बताता हूँ। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शिक्षा नीति 1986 में इस बात पर जोर दिया गया था कि बहुत से छात्र गणित को कठिन समझते हैं, लेकिन मैं नहीं मानता जो ये वीडियो देख रहे हैं वो गणित को कठिन समझते होंगे, बिल्कुल नहीं समझते, फटाफट से आंसर लाते हैं, है ना। ठीक है, चलो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखो अगला क्वेश्चन देखो, देखना अगला क्वेश्चन कैसे, गणित को कठिन तो समझते ही नहीं है, देखना अगला क्वेश्चन कैसे लाएंगे फटाफट से। लिखा हुआ है कि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का मान दो सात ग्यारह के अनुपात में है, तो कोण का माप क्या होगा? तो बताइए कोण का माप क्या होगा। बड़ा आसान है, आप लोगों ने कर लिया होगा, वीडियो को रोक के कर लेना है बिना कहे, है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आप बोलोगे सर त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, ठीक है साहब। तो 180 होता है तो आप क्या करोगे, दो और सात नौ, नौ और ग्यारह कितना होता है, बीस होता है, तो 180 के नीचे लिख दोगे बीस, यानी कि एक रेशो बराबर क्या हो जाएगा, एक रेशो बराबर नौ हो जाएगा। तो नौ दूनी अट्ठारह कहाँ दिख रहा है, ये यहाँ दिख रहा है। नौ सात ही तिरसठ कहाँ दिख रहा है, ये यहाँ। तो ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, नौ सात तिरसठ और नौ का ग्यारह में इंटू करेंगे नाइन्टी नाइन, ये तीनों कोण हो जाएंगे अट्ठारह, तिरसठ और निन्यानवे, तीनों का योग 180 आएगा। और जो जब भी रेशो दिया हो या जब भी अनुपात दिया हो तो आपको उस 180 के नीचे उसको लिख लेना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिएगा क्या है। गणित को कहा जाता है, देख क्वेश्चन मैंने नहीं बोला शानदार है। गणित को कहा जाता है विद्यार्थियों का दुश्मन, शक्तिशालियों की शक्ति, मन की भाषा, मस्तिष्क का विकास। तो जो जो तो भावुक हो जाएंगे, कोई कोई तो भावना में भेजाते तो के तो दुश्मन है यार, लगाओ ये लगाओ, पर ये नहीं लगाना है। आंसर इसका हो जाएगा मस्तिष्क का विकास। गणित को कहा जाता है मस्तिष्क का विकास, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ऐसे क्वेश्चन मज़ेदार लगते हैं तो मैं इंटरनेट वगैरह यहाँ वहाँ से निकालता हूँ, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन लाता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन अच्छे लगे लाइक वगैरह कर देना है ना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, चलो चलो ये क्वेश्चन कह रहा है कि तीन सही एक बटे चार किलोग्राम चीनी से एक बटा सोलह किलोग्राम चीनी के कितने पैकेट बनाए जा सकते हैं? बारह पैकेट, चौंसठ पैकेट, बावन पैकेट या अड़तालीस पैकेट। तो आप इसको करने की कोशिश करना तो ज़रा कैसे करोगे। मान लो एक क्वेश्चन में उदाहरण के रूप में देता हूँ कि मेरे पास एक हज़ार किलो चीनी है। कितनी चीनी है? एक हज़ार किलो चीनी, और मैं दस दस किलो के ऐसे पैकेट बना रहा हूँ, दस दस किलो के कितने पैकेट बनाऊंगा? तो आप बोलोगे सर ये हज़ार है ना, इसके नीचे दस लिखो आप, तो आपको पता चल जाएगा कि ऐसे सौ पैकेट बनाने हैं। कितने पैकेट बनाने हैं? सौ। तो क्या किया मैंने, टोटल चीनी के नीचे एक पैकेट में कितनी रख रहा हूँ वो रख दी। तो यहाँ पे भी वही करूँगा, टोटल चीनी कितनी है, तीन सही एक बटे चार। तो तीन सही एक बटे चार को आप बोलोगे सर तीन चौक बारह कर दो, हाँ भाई कर दिया। सर एक जोड़ दो, जोड़ दिया, तो तेरह बटे चार आ गया, ठीक है। उसमें बटे कर दो आप सर एक बटे सोलह, क्या कर दो, एक बटे सोलह। तो ये जो सोलह है ये बोलेगा कि मैं तो नीचे डर लगता है अपने को, तो, तो अपन ऊपर चलेंगे भैया, तो चलो भाई ऊपर, तो सोलह बटे एक हो जाएगा, ऊपर जाके सोलह बटे एक हो जाएगा। तो चार से करोगे चार चौक सोलह, और तेरह का पहाड़ा चार बार बोलोगे तो तेरह चौक बावन। हालांकि किसी की नहीं भी आता कोई बात नहीं, दुखद बात है ये, कोई बात नहीं, तेरह चौक बावन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन लेते हैं।
देखते हैं क्या बोल रहा है। लिखा हुआ है कि ए 360 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय करता है और बी समान दूरी को 6 घंटे में तय करता है, तो ए बी की चाल का अनुपात बता दो। ये तो कोई भी बच्चा भी बता देगा, सभी को आता है कि चाल बराबर क्या होता है, कि चाल बराबर दूरी बटे समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो अपन वही करेंगे, दूरी लिख देंगे 360 और ये तय कर रहा है 8 घंटे में, तो इसकी स्पीड क्या रही होगी, तो आठ चौक बत्तीस ने चार बचा तो आठ पंचो चालीस, यानी कि ए की जो स्पीड है वो है 45। ठीक है, वो बोल रहा है कि समान दूरी को, समान दूरी मतलब यही वाली 360 को ये जो बी है वो कितने घंटे में तय कर रहा है, तो आप बोलोगे सर 6 घंटे में करना है। स्पीड क्या आ जाएगी, छः छः छत्तीस, यानी कि 60 आ जाएगी। तो इसकी स्पीड तो आई 45, नहीं इसकी आई 60, तो बोलो कितनी हुई, कैसे कट रहा है, तो आप बोलोगे सर पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, तो तीन चार आपका आंसर आ जाएगा, थ्री रेशो फोर इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 लेते हैं। <clears throat> गणित के नियम एवं निष्कर्ष होते हैं, वस्तुनिष्ठ होते हैं, सार्वभौमिक होते हैं, वस्तुनिष्ठ व सार्वभौमिक दोनों होते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आप पहले लगा लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूं कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए क्या आंसर हो जाएगा इसका, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है साहब, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 लेते हैं। क्या है क्वेश्चन नंबर, ये से हाँ 8 था, हाँ ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 लिखा हुआ है कि एक वृत्त और एक आयत का परिमाप समान है, यानी कि एक वृत्त है और एक आयत है, इस प्रकार से उन दोनों का परिमाप समान है। ठीक है साहब, तो आयत की भुजाएं 18 और 26 सेंटीमीटर है, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। चलिए बताइए किस प्रकार से करेंगे आप लोग। पहले तो इसकी रेडियस निकालना पड़ेगी तभी आप क्षेत्रफल निकाल पाएंगे, तो आप पहले कर लीजिए फिर मैं आपको बताता हूँ। उसने बोला कि परिमाप समान है। देखिए अगर परिमाप समान है तो वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर. क्या होता है, टू पाई आर. और इसका जो परिमाप होता है आयत का वो होता है two into L plus B, यानी कि ये दोनों बराबर वाला है। तो टू पाई आर यानी कि दो और बाईस बटे सात और इंटू are बराबर है टू इंटू <clears throat> भुजाएं कितनी है 18 और 26, 18 और 26 को जोड़ेंगे तो देखा आठ छः चौदह का चार, हासिल लगा एक है ना, तीन और एक चार, चौवालीस आ रहा है। ठीक है, अब देखना कि आर की वैल्यू निकालना है तो दो से तो दो कैंसिल हो जाएगा <clears throat> है ना, और ये जो सात है ये ऊपर इंटू में और ये बाईस नीचे, तो बाईस दूना चौवालीस दो सात चौदह, यानी कि आर आपकी आ गई चौदह सेंटीमीटर। Are कितनी आ गई, चौदह सेंटीमीटर। तो आप क्षेत्रफल पूछा है तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर निकालना है तो बाईस बटे सात, और आर अभी अपनों ने निकाला कि चौदह है तो चौदह गुणित चौदह, तो सात दूनी चौदह, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस गुणित चौदह, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, चौदह चौक छप्पन का छः, हासिल लगा पाँच, चौदह चौक छप्पन और पाँच, यही आ रहा है। आर कितना आ रहा था आपका चौदह ही, हाँ, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका क्षेत्रफल, एक मिनट, बाईस बटे सात इंटू आर का स्क्वायर चौदह ही आ रहा था आपका, तो चौदह गुणित चौदह, तो सात दूनी चौदह, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस गुणित चौदह, तो आपका आंसर इसमें शायद नहीं होगा, चलो देख लेना, कोई बात नहीं। चौदह चौक छप्पन का छः, हासिल लगा पाँच, चौदह चौक छप्पन और पाँच कितना हो जाएगा इकसठ, यानी कि छः सौ सोलह इसका आंसर आ जाएगा। कितना, ऑप्शन नंबर ई लगा लेना, छः सौ सोलह है ना, इसका छः सौ सोलह आंसर आएगा। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर टेन लेते हैं। क्या लिखा हुआ है, <clears throat> लिखा है A square minus B square बराबर दो सौ बावन, ए प्लस बी बराबर बयालीस, तो बी का मान बताइए। चलिए करने की कोशिश करिए, फिर मैं आपको बताता हूँ कि इस क्वेश्चन को कैसे करना है, कैसे करेंगे। चलो फिर मैं बता देता हूँ, देखिए कैसे करना है। <clears throat> जब भी A square minus B square दिया रहता है तो आप बोलते हो सर हम तो करते हैं, इसको खोलते हैं तो ए प्लस बी आता है एक बार और इंटू आता है ए माइनस बी। तो A square minus B square कितना दे रखा है, दो सौ बावन दे रखा है, तो यहाँ लिख दो दो सौ बावन, ठीक है। ए प्लस बी कितना दे रखा है, बयालीस दे रखा है, और ए माइनस बी अपने को पता नहीं है तो वो मान लो एक्स, वो मान लो एक्स, तो वो निकल के आ जाएगा ए माइनस बी, और उससे फिर बी भी निकाल देंगे। पहले ए माइनस बी तो निकालो, ए माइनस बी निकालते हैं, ठीक है साहब। तो ये बयालीस यहाँ नीचे आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू निकालना है तो बयालीस यहाँ आया तो <clears throat> सात तिया इक्कीस है ना, चार बचा सात छंग बयालीस और सात चौक सात छंग बयालीस, ठीक है। तो यहाँ से काटा छः छः छत्तीस, यानी कि आपका ए माइनस बी बराबर कितना आया, छः आया, ए माइनस बी बराबर छः आया, और ए प्लस बी बराबर कितना बयालीस और ए माइनस बी बराबर छः। तो आप देखोगे प्लस बी से <clears throat> माइनस बी खत्म, तो आपका आया टू ए बराबर बयालीस और छः कितना होता है अड़तालीस, तो ए बराबर कितना हो गया आपका चौबीस है ना, ए बराबर चौबीस हो गया। तो आप देखो कि चौबीस में से क्या घटाऊं कि आपका छः आ जाए, तो चौबीस में से आप अट्ठारह घटाओगे तो आपका छः आ जाएगा, यानी कि आपकी बी की जो वैल्यू है वो है अट्ठारह। या फिर यहाँ भी रख सकते हो आप कि चौबीस में क्या जोड़ोगे बयालीस आ जाए, तो अट्ठारह जोड़ोगे तो बयालीस आ जाएगा। तो बी का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह, इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छा लगे लाइक कमेंट कर देना, है ना, ठीक है, इतना कर सकते हैं आप। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। बोलो साहब, अंक गणित का महत्व है, अंक गणित शिक्षण का महत्व है घरेलू कार्य हेतु, मजदूरी व्यवसाय हेतु, व्यावहारिक उपयोग हेतु, ये सभी। तो इसका बड़ा आसान आंसर है, आप लोग लगा लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो इसका आंसर हो जाएगा ये सभी, यानी कि अंक गणित का महत्व कहाँ कहाँ है, घरेलू कार्य में भी है, है ना, कि भाई सब्जी कितने रुपए की लाए। जैसे बचपन में अपन जाते थे कुछ भी सामान लेने तो आपको बोला जाता था कि भाई इतने रुपए वहाँ देना है और वो दुकानदार इतने रुपए वापस देगा, तो घरेलू कार्य में ज़रूरत है। मजदूरी व्यवसाय में है ना, मजदूरी करने जाते हैं तो भाई डेढ़ सौ रुपये दो सौ रुपये दिन के मिलते हैं। व्यावहारिक उपयोग में भी काम आते हैं। तो यह सभी अंक गणित का महत्व है। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
ये लो साहब, ये अंडर रूट है, थोड़ा सा ध्यान रखना, अंडर रूट ठीक से लगा नहीं, पर ये समझ लेना आप, ये पूरा अंडर रूट है और यहाँ है क्वेश्चन मार्क। तो करने की कोशिश करिए कैसे आएगा, <clears throat> है ना। चलिए क्या आंसर आएगा, अंडर रूट में है six into three into five plus छः सौ छः सौ बीस का पचास परसेंट। तो यहाँ ट्वेल्व नहीं है, यहाँ आपको बताना है कि यहाँ क्या आएगा। चलिए कर लीजिए। तो इसमें क्या आ रहा है, नहीं छः तीन अट्ठारह, अठारह पंजे नब्बे, है ना, ठीक है, प्लस छः सौ बीस का आधा हो जाएगा कितना, छः सौ बीस का आधा कितना होता है, पचास परसेंट मतलब आधा, तो तीन सौ दस हो जाएगा, है ना। छः का आधा तीन, दो का आधा एक, ठीक है, तीन सौ दस और नब्बे कितना होता है, चार सौ। तो चार सौ किसका स्क्वायर होता है, आप बोलोगे सर बीस का। लो साहब, बड़ा आसान है ये तो, कोई समस्या नहीं है, पर देखने में थोड़ा सा टफ लगता है। ये अंडर रूट में देखते ही अपन परेशान हो जाते हैं, अंडर रूट में जैसे ही देखते हैं परेशान हो जाते हैं। जैसे एक बार अंडर रूट में पचास आ गया था, तो एक बार ऐसा आया अंडर रूट में पचास, तो इसका बाहर निकालेंगे तो क्या बनेगा, टू रूट फाइव बनेगा कि फाइव रूट टू बनेगा कि आपका five into ten root under root में बनेगा, क्या बनेगा, तो ये परेशान हो जाते हैं लोग। तो ऐसा जब भी आ जाए तो मैं अभी हाथों हाथ बता देता हूँ। मान लो अंडर रूट पचास आया तो आप कुछ मत करो, इस पचास को क्या करो कि पहले गुणनखंड कर लो, तो दो से करोगे पच्चीस आया, फिर तीन पाँच से करोगे तो पाँच पाँच पच्चीस आया, फिर पाँच। तो आप इस पचास की जगह अंडर रूट में लिख सकते हो two into five into five. अब देखो ये आया, आपने खोला तो ये वाला बना है ना, two into five into five. तो देखना कि ये दोनों फाइव अगर साथ में हैं तो होता क्या है कि अंडर रूट से बाहर जाने के लिए दो लोगों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे बचपन में अपन स्कूल में क्लास में बैठे रहते थे तो बाहर पानी पीने जाने के लिए जो अपने सहेली या सहेले की ज़रूरत पड़ती थी ना, वही है ये। तो ये दोनों व्यवहार करेंगे ना कि ले चल अपन दोनों बाहर चलते हैं, तो ये दोनों तो आ गए बाहर, तो ये दोनों मिलके एक हो गए, है ना। और अंदर में बेचारा बेचारा ये बैठा रह गया टू, क्योंकि इसके दोस्त नहीं था तो वह अकेला अंदर बैठा है, तो इसका आंसर आएगा फाइव रूट टू, है ना। तो जब भी ऐसा आ जाए तो ऐसे निकालना है, है ना। किसी किसी को मेरे भाई को नहीं भी आता होगा, इसलिए मैंने डबल से बता दिया। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन लेते हैं। देखना क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है। ये लो साहब, त्रिभुज की भुजाएं, पता नहीं एक बटा तीन ने चार ने है, देखो सही पर कर लेंगे, मुझे पता है। लिखा हुआ है कि एक त्रिभुज की भुजाएं एक बटा दो, <clears throat> एक बटा तीन और एक बटा चार के अनुपात में है। ठीक है, तो यदि त्रिभुज का परिमाप बावन दिया हो तो सबसे बड़ी सबसे छोटी भुजा के बीच अंतर बताओ। तो आप बता दोगे, कोई बड़ी बात इसमें नहीं है, सभी को आता भी होगा। कैसे करेंगे, चलो आप बोलोगे कि सर ये तो रेशो तो हमको अच्छा नहीं लग रहा है यार, क्यों नहीं लग रहा? आप बोलोगे सर ये क्या बटे में ना हटे में नहीं, हमको तो नहीं समझ में आता। वाह भाई नहीं समझ में आता तो एक काम करो, दो तीन चार का एलसीएम ले लो आप। आप बोलोगे एलसीएम कितना आएगा, तो आप बोलोगे सर बारह आ जाएगा, क्योंकि दो का भी भाग जा रहा है, तीन का भी जा रहा है और चार का भी जा रहा है। ठीक है, तो दो छंग बारह, तो यहाँ बना छः, तीन चौक बारह, यहाँ बना चार, चार तिया बारह, तो छः चार और तीन इसका रेशो बन गया। सही साठ रेशो अगर देखूं तो वो बन गया छः चार तीन, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि परिमाप दिया हुआ है, तो परिमाप क्या होता है भैया? तो परिमाप होता है इन भुजाओं का योग। परिमाप क्या होता है? सारी भुजाओं का योग। अब वो बोल रहा है कि सबको जोड़ते तो बावन आता है, नहीं यहाँ जोड़ रहा हूँ तो छः और चार दस, दस और तीन तेरह, तो ये जो बावन है ये आपका तेरह के बराबर है। छः चार और दस, छः चार और तीन, छः चार दस, दस और तीन तेरह के बराबर है। आपसे क्या पूछा है? आपसे पूछा कि भैया सबसे बड़ी यानी कि छः, सबसे छोटी यानी कि तीन, इनका अंतर, तो इनका अंतर भैया छः में से तीन गया तो कितना आएगा? तीन। तो तीन से तेरह कितनी बार कट रहा है? तो तीन से तेरह नहीं कटता है भैया, तीन से तेरह नहीं कटेगा, लेकिन तेरह का पहाड़ा तेरह चौक बावन और चार तिया बारह, तो कहाँ है बारह? ये रहा, ठीक है, ये बच गई बारह, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है साहब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन लेते हैं। वर्तमान पाठ्यक्रम का दोष है पुस्तकीय ज्ञान पर बल, विषयों में सहसंबंध का अभाव, लचीलापन का अभाव, उपरोक्त सभी। तो ऐसे क्वेश्चन में जब भी ऐसा आए तो अधिकतर जो आंसर, मैं मतलब यूं नहीं बता रहा हूं कि यही लगाना है हर बार, पर मैं बता रहा हूं कि अधिकतर केस में उपरोक्त सभी वाला सही रहता है। पर इसका वैसे भी वर्तमान पाठ्यक्रम का दोष यानी कि अभी जो सिलेबस चलता है वो दोष ये है, अभी जो पढ़ाने का तरीका वो है कि पुस्तकीय ज्ञान पे ज़्यादा बल दिया जाता है, क्योंकि जैसे अपन बारहवीं भी पास हुए, फाइनल भी किया, तो वो पुस्तकीय जो अपनों ने क्या करा कि बस उन किताबों को पढ़ा, उन किताबों में जो था वो पढ़ लिया और वो एग्ज़ाम में जाके उगल दिया, बस ज़िंदगी में वो कुछ काम नहीं आया। अगर ढंग से पढ़ते, उसको ज़िंदगी में अप्लाई करते तो वो काम आता, तो वो उस पुस्तकीय ज्ञान पे बल दिया जा रहा है, मतलब ये भी एक दोष है। विषयों में सहसंबंध का अभाव, यानी कि कोई भी विषय है उनमें आपस में सहसंबंध नहीं बनाया जाता। कैसे? जैसे कि साइंस का क्या संबंध है मैथ्स से, है ना, वो सारी चीज़ें नहीं बताई जाती कि आपका सामाजिक विज्ञान का क्या संबंध है, आपकी मैथ्स से क्या संबंध है, मैथ्स का सब्जेक्ट क्यों बनाया गया, ऐसी सारी चीज़ें नहीं बताई जाती। लचीलापन का अभाव इसलिए है कि लचीलापन का अभाव समझना, लचीलापन यानी कि <clears throat> उसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। फ्लेक्सिबिलिटी कैसे? कि जैसे कि A square minus B square या फिर A square plus B square बराबर होता है A square plus B square plus two A B होता है, पर ये कोई नहीं बताता है कि ये क्यों होता है। लचीलापन का अभाव इसे ही कहते हैं कि आपको पूरा डिटेल में बताया नहीं जाता है या फिर उसको तोड़ा मरोड़ा नहीं जाता है, तो ये अभाव है, है ना, ठीक है। <clears throat> तो इसका आंसर आ जाएगा उपरोक्त सभी, इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। चलो <clears throat> आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन लेते हैं। लिखा हुआ है कि एक आयत की लंबाई <clears throat> उसकी चौड़ाई से बीस परसेंट अधिक है, ठीक है साहब। यदि आयत का परिमाप छाछठ मीटर है तो आयत का क्षेत्रफल बताओ, ठीक है। तो पहले आप क्या करना, लंबाई चौड़ाई का रेशो बना लेना, उससे क्या रहेगा, आसानी रहेगी आपको करने में, है ना। चलो तो पहले आप कर लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ। देखिए मैं बताता हूँ, देखिए लंबाई ये है, चौड़ाई ये है, ठीक है साहब। तो चौड़ाई से 20 परसेंट अधिक है, अगर मैं चौड़ाई को लेता हूँ 100, तो आप बोलोगे इस पर लंबाई 120 हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, 120। और अगर मैं इसको काटूँ तो 20 से काटूँगा, 20 पंजे 100 और 20 छंग 120, तो 6 5 का रेशो बन रहा है। कहीं में लंबाई और चौड़ाई में बन रहा है सिक्स रेशो फाइव, यानी कि पाँच से बीस परसेंट ज़्यादा है। पाँच का बीस परसेंट निकालेंगे एक बटा पाँच तो एक आएगा, तो ये ज़्यादा है। तो छः पाँच का रेशो बना किसमें, लंबाई हो गई सिक्स एक्स और चौड़ाई हो गई फाइव एक्स, ठीक है। चलो अब मैं कर लेता हूँ, उसने परिमाप दिया है ना, <clears throat> तो परिमाप लिखता हूँ सिक्सटी सिक्स, और परिमाप होता क्या है, two into L plus B, और एल अपना छः और पाँच आया था, तो छः और पाँच कितना होता है, ग्यारह एक्स, ठीक है साहब। अब दो से करोगे आप तो आ जाएगा तैंतीस, कितना आ जाएगा तैंतीस, और ये आएगा ग्यारह एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी ग्यारह तिया तैंतीस, यानी कि एक्स बराबर आ जाएगा थ्री। तो आपकी लंबाई सिक्स एक्स और चौड़ाई फाइव एक्स थी, तो आप बोलोगे तीन छः अट्ठारह, यानी कि लंबाई तो हो गई अट्ठारह, और आप बोलोगे तीनों पाँच पंद्रह, यानी कि चौड़ाई हो गई पंद्रह। आपसे क्या पूछा, आपसे पूछ रहा है कि क्षेत्रफल कितना है, तो इन दोनों को इंटू कर दो, अट्ठारह और पंद्रह का इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा, अठारह पंजे नब्बे का जीरो हासिल लगा नौ, अठारह का अठारह और नौ <clears throat> सत्ताईस, तो दो सौ सत्तर इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन लेते हैं, ठीक है साहब। क्या है क्वेश्चन नंबर, व्यावहारिक गणित का भाग है, यानी कि व्यावहारिक गणित का क्या भाग है, कौन सा भाग है, संख्याओं का हिसाब लगाना, जोड़ या बाकी करना यानी जोड़ घटाव करना, समीकरणों को हल करना या बैंकों की कार्य प्रणाली की जांच करना। व्यावहारिक गणित का मतलब होता है कि जिंदगी में कहाँ काम आती है, डेली बेसिस, व्यावहारिक यानी डेली बेसिस में कहाँ। तो संख्याओं का हिसाब लगाते हैं क्या डेली के दो बैठे बैठे कुछ नहीं कर रहे तो चार चार और पाँच जोड़ के देख लेते हैं, दो सौ तीस, ऐसे नहीं करते हैं। व्यावहारिक में ये नहीं होता है, जोड़ बाकी नहीं करते हैं, समीकरणों को हल नहीं करते, लेकिन बैंकों की कार्यप्रणाली की जांच करना आपकी व्यावहारिक गणित का भाग है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए आज मैंने ये थ्योरी वाले क्वेश्चन भी ज़्यादा निकाले हैं, किसी किसी मेरे भाई ने बोला था सर आप पेडागोजी के भी ज़्यादा क्वेश्चन लाओ, तो मैं ये भी ला रहा हूँ। आपको कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रा कमेंट कर देना अच्छा सा, है ना, ठीक है। वैसे कर देते हैं, बोलने की जरूरत नहीं पड़ती, मैं तो ऐसे ही बोलता हूँ, ठीक है। चलो क्वेश्चन क्या है, <clears throat> अगला क्वेश्चन देखना क्या बोल रहा है कि किसी वर्ग में, वर्ग का मतलब होता है कि जो सेक्शन होते हैं ना ए और बी, लड़कियों की संख्या चौवालीस है, यानी कि आपकी माताएं बहनें, माताएं तो नहीं है, बहनें हैं फोर्टी फोर, ठीक है। कुल विद्यार्थियों का पचपन प्रतिशत है, ठीक है। तो वर्ग में लड़कों की संख्या कितनी है, ठीक है साहब। तो इसको करने का तरीका सबसे आसान ये है कि संख्या बोली है फोर्टी फोर, ठीक है, और वो बोल रहा है कि विद्यार्थियों का पचपन परसेंट है, कौन, लड़कियां। तो ये जो संख्या है फोर्टी फोर, ये परसेंटेज में बराबर है पचपन के, तो इसको लिखेंगे नीचे, कैसे लिखेंगे, इसके नीचे।
ठीक है, इंटू कर देंगे, क्या पूछा, लड़कों की संख्या, तो लड़कों की संख्या कितनी हो जाएगी, लड़कों की संख्या हो जाएगी पचपन परसेंट अगर लड़कियां हैं तो लड़के हो जाएंगे पैंतालीस परसेंट, तो यहाँ इंटू कर दो पैंतालीस का, बड़ा सिंपल है। आप इसको करेंगे ग्यारह से करेंगे ग्यारह पाँच पचपन और ग्यारह चौक चौवालीस, और पाँच से करेंगे पाँच नम पैंतालीस और नौ चौक छत्तीस, तो छत्तीस कहाँ आ रहा है, नौ चौक छत्तीस कहाँ आ रहा है, ये लो साहब ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो छत्तीस लड़के होंगे उस वर्ग में, कितने लड़के होंगे, छत्तीस। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। कोई सा क्वेश्चन नहीं भी समझ में आए, मेरी बात सुन लो, किसी को कोई सा क्वेश्चन नहीं भी समझ में आए, नहीं समझ में आए तो कुछ नहीं करना है, ये जो वीडियो चल रहा है उसके यहाँ इस जगह चार पांच बार ऐसे क्लिक करना तो पचास सेकंड पीछे हो जाएगा, है ना, दस दस सेकंड पचास सेकंड पीछे हो जाएगा, तो वापस से समझ लेना। कहीं अपने रेलगाड़ी तो छूट नहीं रही है, लॉकडाउन में पड़े हैं घर पे, है ना, <laughs> तो दो तीन बार अच्छे समझ लेना है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन देखना, लिखा हुआ है कि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का अनुपात तीन पाँच सात है, सबसे छोटे कोण के दुगने और सबसे बड़े कोण के आधे के बीच कितना अंतर होगा। ठीक है साहब, चलो सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा कि एक सौ अस्सी तो लिख ही लूँगा आंखें बंद करके, आंखें बंद करके नहीं लिखूंगा, गलत लिखा जाएगा, है ना, सही साथ आंखें खोल के लिखूंगा एक सौ अस्सी। ठीक है, और सात पाँच बारह और बारह तीन पंद्रह, यानी कि नीचे लिख दूंगा पंद्रह। ठीक है साहब, इंटू क्या करूँगा, इंटू ये करूँगा <clears throat> कि सबसे छोटे कोण के दुगने, तो सबसे छोटा कोण कितना है, तीन है, तो इसका दुगना कितना हो जाएगा, छः। ठीक है, और सबसे बड़े कोण के आधे, सबसे बड़ा कोण कितना है, सात, और इसका आधा कितना होता है, थ्री पॉइंट फाइव, तो इनके बीच में अंतर कितना होगा, तो इन दोनों के बीच में अंतर कितना आ रहा है, टू पॉइंट फाइव का। ये डायरेक्ट यहाँ हो गया। आप चाहो तो ऐसे निकालो एक एक कोण और फिर इसका डबल ने ये वो करो, या यहाँ पे भी कर सकते हो। मैंने इसका ही तीन का डबल कर लिया छः, और सात का आधा कर लिया, क्योंकि सबसे छोटा तीन है, सबसे बड़ा सात है। ठीक है, अब टू पॉइंट फाइव से <clears throat> पॉइंट हटाएं, यहाँ दस लगाए, एक जीरो से एक जीरो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पाँच पच्चीस, और तीन से क्या तीन छः अट्ठारह, और छः पंजा तीस, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है साहब, सभी को आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखना आप। तो क्या लिखा हुआ है कि दो वृत्त की परिधियों के बीच एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर का अंतर है, यानी कि दो वृत्त हैं, है ना, उनकी परिधि, परिधि यानी कि टू पाई आर के बीच एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर का अंतर है, तो छोटे वृत्त की त्रिज्या अगर चौदह सेंटीमीटर है, इसकी चौदह है, तो बताओ कि इसकी कितनी हो जाएगी। बड़ा सिंपल है, करने की कोशिश करना, फिर मैं आपको बताता हूँ। इसके ऑप्शन बता देता हूँ। चौदह सेंटीमीटर नहीं, ये देख लो इक्कीस पैंतीस न बयालीस, इक्कीस पैंतीस न बयालीस, यहाँ लिख लो इक्कीस, यहाँ लिख लो पैंतीस और यहाँ लिख लो बयालीस। करने की कोशिश करो तो ज़रा, पहले आप लोग करो फिर मैं बताता हूँ। चलिए क्या बोला है, दो वृत्त की परिधि हैं, ठीक है, <clears throat> तो बड़े वृत्त की परिधि भी टू पाई आर ही होगी, लेकिन इसका आर ऐसा बड़ा रख लेते हैं, और छोटे वृत्त की परिधि भी टू पाई आर ही होगी, लेकिन आर ऐसा रख लेते हैं, ठीक है। और बराबर कितना दे रखा है, यानी कि अंतर है इसलिए माइनस लगा दिया, और कितना लिखूंगा मैं, एक सौ बत्तीस लिखूंगा, ठीक है साहब, ये लिख लिया एक सौ बत्तीस। अब देखो कि टू पाई टू पाई दोनों में कॉमन है, ठीक है साहब, टू पाई दोनों में कॉमन ले लिया। अब आर माइनस आर कितना है, ये वाला ये वाला आर तो पता नहीं है, ये तो पता करना है, लेकिन ये तो पता है साहब, ये तो चौदह सेंटीमीटर है, तो मैं यहाँ लिखूंगा चौदह और बराबर में लिख दूंगा एक सौ बत्तीस, ठीक है। और टू पाई यहाँ है तो यहाँ ले जाएंगे तो दो बटे ये होता है दो इंटू बाईस बटे सात, तो उधर ले जाएंगे तो सात ऊपर और दो और बाईस नीचे। अब दो से करा आपने तो दो छंग बारह, दो छंग बारह, ठीक है साहब। बाईस से किया तो बाईस तिया छाछठ और तीनों सातों इक्कीस, यानी कि आर माइनस चौदह बराबर इक्कीस। तो आर माइनस चौदह बराबर इक्कीस आ रहा है, यानी कि माइनस का चौदह जो है इधर जाके प्लस का चौदह हो जाएगा, यानी कि इक्कीस आंसर नहीं है, डायरेक्ट देखते ही इक्कीस आंसर मत लगा देना। तो ये चौदह उधर जाके प्लस होगा तो यहाँ पे आ जाएगा चार और एक पाँच, दो और एक तीन, यानी कि पैंतीस इसका आंसर आएगा। कितना आंसर आएगा? पैंतीस। तो थोड़ा सा ध्यान देना, जल्दबाजी नहीं करना, जल्दी का काम आप लोगों का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। चलिए क्या लिखा हुआ है कि यदि किसी आयत की लंबाई 40 परसेंट बढ़ा दी जाती है, चौड़ाई 20 परसेंट कम कर दी जाती है, तो क्षेत्रफल पे क्या प्रभाव पड़ेगा? 8 प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, 20 प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, 12 परसेंट की वृद्धि हो जाएगी या 12 परसेंट की कमी हो जाएगी। तो इसको करने की कोशिश करना। देखिए आयत की लंबाई और चौड़ाई जब भी क्वेश्चन आए तो मैं 100 पे मान के भी कर सकता हूँ। मैं मान लेता हूँ 100 आपका क्षेत्रफल है, अगर लंबाई बढ़ रही है 40 परसेंट तो आप बोलोगे 40 परसेंट बढ़ाओगे तो आप बोलोगे 140 हो गया। 100 से कितना हो गया, 40 परसेंट बढ़ाया तो 140 हो गया। और 20 परसेंट कमी करना है तो इस 140 पे कमी करेंगे, 140 पे 20 परसेंट करेंगे तो 140 का 20 परसेंट होता है 28। कितना होता है 28, और 28 माइनस करेंगे तो 10 पे से 8 गया 2, इधर बचा 3 में 2 गया 1, तो 112 हो रहा है, यानी कि 100 से कितना हो गया 112 हो गया। तो क्षेत्रफल में क्या हुआ कि 12 की वृद्धि हो गई, तो 12 परसेंट की वृद्धि, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आ जाएगा। कि सर इसमें तो लंबाई ने चौड़ाई ने कुछ तो आया ही नहीं, कैसे आ गया? अगर ये समझ में नहीं आया हो तो मेरी बात सुनना, कैसे करोगे। मान लेते हैं लंबाई चौड़ाई दोनों 100 मान रहा हूँ मैं, कोई को बोलेगा सर लंबाई चौड़ाई दोनों सौ तो हो ही नहीं सकती, पर यहाँ सवाल में हो सकती है, क्योंकि मेरे को परसेंटेज में बढ़ाना है तो सौ रखता हूँ तो मेरा आसानी रहती है। मान लो सौ और सौ लंबाई चौड़ाई है तो क्षेत्रफल हो जाएगा दस हज़ार। कितना हो जाएगा भैया? दस हज़ार। इन दोनों का इंटू कर देंगे सौ और सौ का तो दस हज़ार आ जाएगा। अब जैसे बोलता है वैसे करते जाओ। चालीस परसेंट बढ़ाई लंबाई तो एक सौ चालीस कर दिया, ठीक है साहब। आपसे फिर 20 परसेंट चौड़ाई कम कर दी तो 100 से 80 कर दी, ठीक है साहब। क्षेत्रफल कितना हो गया? और चौदह आटे कितना होता है तो बोलोगे सर 112 होता है। कितना होता है? 112। तो आप देखो कितने की वृद्धि हो गई, 1200 की वृद्धि हो गई। किस पे वृद्धि हो गई? दस हज़ार पे वृद्धि हो गई। और इंटू क्या कर दोगे? सौ कर दोगे, क्योंकि परसेंट पूछा है तो दो जीरो दो जीरो दो जीरो दो जीरो तो बारह परसेंट दिख रहा है, दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है। तो इस तरीके से भी कर लेंगे, है ना, ऐसे कर लेना है। लेकिन ध्यान देना यहाँ तो आयत है इसलिए दो बार बढ़ाया। तो आप देखो अगर यहाँ पे वर्ग होता, क्या बोलता, वर्ग, वर्ग यानी कि स्क्वायर, तो इसमें ध्यान रखना कभी भी <clears throat> वर्ग की बोले और बोल रहे कि एक वर्ग की भुजा में दस प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, दस प्रतिशत की वृद्धि की जाती है वर्ग की भुजा में, तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी? तो आप दस आंसर टिक करके मत आ जाना, या फिर दो बार हो रही है तो दस दस बीस करके मत आ जाना। इसका आंसर आएगा इक्कीस परसेंट। कितना आ जाएगा? इक्कीस परसेंट। कैसे? क्योंकि वर्ग का क्षेत्रफल मान लो सौ है, आपने दस दस परसेंट बढ़ाया एक सौ दस हो गया, फिर दस परसेंट बढ़ाया तो ग्यारह और बढ़ेगा तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा, तो सौ से एक सौ इक्कीस हो जाएगा। इस प्रकार से करना है। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन लेते हैं। लिखा हुआ है कि एक 360 मीटर लंबी रेलगाड़ी सिग्नल के एक खंभे को 18 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी एक घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? तो देखो एक घंटे में कितनी दूरी तय करेगी मतलब किलोमीटर पर आवर में आपको बताना है। चलिए कैसे करेंगे, पहली बात तो स्पीड निकालना है, तो स्पीड के लिए आप करोगे distance upon time, distance upon time. तो डिस्टेंस कितनी है भैया? 360 मीटर है, ठीक है सर। टाइम कितना है भैया? 18 सेकंड है, ठीक है। तो ये हो गई स्पीड। अब इसी को अगर किलोमीटर पर आवर में बदलना है, किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है, तो पाँच बटे अट्ठारह का इंटू कर दो, पाँच बटे अट्ठारह का इंटू कर दो, या फिर अट्ठारह बटे पाँच का इंटू कर दो। तो आप बोलोगे सर पाँच बटे अट्ठारह का नहीं करेंगे क्योंकि बड़े से छोटे में नहीं जा रहे हैं, छोटे से बड़े में जा रहे हैं, तो मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में जा रहे हैं, तो इसलिए अट्ठारह बटे पाँच का इंटू करना पड़ेगा। अट्ठारह बटे पाँच का इसलिए करते हैं क्योंकि छोटा से मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में जा रहे हैं तो बड़े का इंटू करते हैं, तो अट्ठारह बटे पाँच का करेंगे तो अट्ठारह से अट्ठारह उड़ गया, और पाँच से करेंगे तो पाँच से पाँच तो पैंतीस और एक बचा तो पाँच दूनी दस, तो सेवेंटी टू इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कि सर ये तो हमको समझ में ही नहीं आया, ठीक है कोई बात नहीं, तो मैं बोल रहा हूँ तीन सौ साठ बटे अट्ठारह, ये तो समझ में आ रहा है कि अट्ठारह दूना छत्तीस, बीस मीटर पर सेकंड समझ में आ रहा है क्या? बीस आंसर आ रहा है क्या? लेकिन बीस आंसर इसलिए नहीं आएगा कि बीस मीटर प्रति सेकंड इसका आंसर आया, तो ये आपका तो ये निकला, अभी तो ये स्पीड आई। अब वो बोल रहा है कि एक घंटे में कितना चलेगा, तो ये मीटर पर सेकंड में है, तो इस सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में जाना है, तो बीस को आप करना अट्ठारह बटे पाँच का इंटू करना। जब भी मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में जाना हो तो अठारह बटे पाँच का इंटू करना, पाँच चौक बीस और अठारह चौक बहत्तर, है ना। और किलोमीटर से मीटर में जाने के लिए पाँच बटे अट्ठारह का इंटू क्यों करते हैं, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में जाने के लिए इंटू क्यों करते हैं? बहुत सारे पत, लोगों को पता होगा लेकिन कुछ को पता नहीं होगा, फिर वो कमेंट करेंगे सर ये कैसा है ये, तो मैं बता देता हूँ। देखिए किलोमीटर का मतलब होता है एक किलोमीटर, और इसमें अगर मीटर्स में जाना है, किलोमीटर से मीटर में जाना है तो एक हज़ार करना पड़ता है, क्योंकि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं, ठीक है सर। अब घंटे में, एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं, तो एक घंटे में आप बोलोगे सर साठ मिनट होते हैं और साठ मिनट में साठ सेकंड होते हैं, इसलिए साठ इंटू साठ करते हैं तो ये दो जीरो से ये दो जीरो कटती है और आपका दस बटे छत्तीस आता है, जिसी को काट के दो पंजे दस और ये अट्ठारह करते हैं, तो पाँच बटे अट्ठारह यहाँ से बना। किसी को नहीं पता हो तो देख लेना, ऐसे होता है, ठीक है।
इसलिए अब ये किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में जा रहे थे, इसलिए पाँच बटे अट्ठारह कर रहे थे, और मीटर पर सेकंड से इधर आना है तो अट्ठारह बटे पाँच का करना पड़ जाएगा। इसीलिए यहाँ पे आपका आंसर आया तीन सौ साठ बटे अट्ठारह किया तो बीस आया, और इस बीस को मीटर पर सेकंड में था इसलिए मैंने क्या किया कि अट्ठारह बटे पाँच कर दिया इस प्रकार से। ठीक है, अब तो समझ में आ गया होगा, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, शिक्षण प्रक्रिया का आखिरी चरण क्या है? शिक्षण प्रक्रिया का आखिरी चरण क्या है? मूल्यांकन, अधिगम, उद्देश्य या अनुदेशवाद। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आप सभी को पता होगा। इसका जो आखिरी चरण है वो है मूल्यांकन। मूल्यांकन जो भी होगा, आपकी एग्जाम होगी, वो मूल्यांकन ही है। मूल्यांकन यानी कि मूल्य का अंकन करना, यानी कि मूल्य कितना है आपके पढ़ाई का, कितने नंबर आ रहे हैं, बिल्कुल सबके अच्छे नंबर आएंगे। बस एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, श्याम सर भी यही बात बोल रहे थे आज के इस वीडियो में, शाम को जो चलता है आपका, उसमें यही बता रहे थे कि आपको पढ़ाई नहीं छोड़ना है। मेरा यही निवेदन है कि जो भाई बहनों की जो तैयारी अभी दो तीन महीने से जो बिल्कुल एक्सटेंड लेवल पर है, वो उसको छोड़ना मत यार, है ना, क्योंकि छोड़ोगे नुकसान आपका हो जाएगा, है ना। क्योंकि अभी आप छोड़ दोगे तो दो तीन दिनों बाद आपको क्या लगने लग जाएगा कि हाँ यार परीक्षा आएगी तब पढ़ लेंगे, अपनों सब पढ़ ही रखा है। तो ये भ्रम हो जाता है कि पढ़ रखा है हमको आता है, है ना। तो डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, <clears throat> ज्ञान की बात ज़्यादा हजम नहीं होती है ना, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखना, शीला, गीता एवं रजनी की आयु का अनुपात तीन चार पाँच है। यदि उन तीनों की औसत आयु बीस वर्ष है तो शीला की आयु रजनी की आयु का कितना प्रतिशत है? चालीस, साठ, सत्तर और अस्सी। बड़ा सिंपल है, <clears throat> इसको करने की कोशिश करना, कैसे करेंगे। चलिए आप लोगों ने किया होगा, आपका आंसर भी आ गया, बहुत बढ़िया बात है। सबने किया होगा कि बीस वर्ष है, इसलिए आपने क्या किया होगा, तीन लोग हैं तो बीस तिया साठ कर लिया होगा, किया होगा, ठीक है साहब। उससे फिर पाँच चार नौ न तीन बारह करके न ये एक एक निकाला होगा। मैं इतने लफड़ा नहीं करता। मेरे से क्या पूछा उसने कि शीला की आयु, शीला की आयु कहाँ दिख रही है रेशो में, ये तीन दिख रही है, ठीक है साहब। किसकी आयु की, रजनी की आयु की। रजनी कहाँ है, पीछे ही पीछे, तो ये है पाँच, ठीक है साहब। कितना प्रतिशत है, तो इंटू कर दूंगा सौ, ठीक है। पाँच से किया, पाँच दूनी दस और बीस दिया साठ, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है साहब। ऐसे कर लेंगे, और आप चाहो तो वैसे भी कर सकते हो, उम्र निकाल के भी कर सकते हो, लेकिन उम्र जब भी लिखोगे, मान लो इसकी बारह आई न, इसकी सोलह आई न, इसकी बीस आई न, उस उम्र को वापस से काटोगे तो क्या बन रहा है, रेशो ही बन रहा है। तो डायरेक्ट रेशो से भी तो परसेंट निकाल सकते हैं, है ना, ये होता है, ठीक है साहब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं क्या है। ए बी सी डी और ई पांच सतत सम संख्याओं का औसत। सतत का मतलब होता है सतत, सतत का मतलब होता है रेगुलर, लगातार। सम संख्याओं का औसत चौंतीस है, तो बी और डी का गुणनफल कितना है, यानी कि पांच संख्याएं हैं ए बी, सी, डी और ई पांच संख्याएं हैं, उनका औसत चौंतीस है, थर्टी फोर है, यानी कि औसत कहाँ रहता है, मैंने बताया कि लगातार हो तो औसत बिल्कुल बीच में आता है। और वो बोला है लगातार संख्याएं, यानी कि ये होगी पैंतीस, ये होगी आपकी कितनी छत्तीस, ये होगी तैंतीस और ये होगी आपकी बत्तीस। क्या बोला आपने कि बी और डी का गुणनफल, तो बी है आपका थर्टी थ्री और डी है आपका कितना थर्टी फाइव, इन दोनों का इंटू करेंगे, यही बोला है बी और डी का पांच सतत सम संख्याओं का औसत थर्टी फोर है, तो ये थर्टी फोर है, है ना, सतत सम संख्याएं बोली, वही मैं देखूं सम संख्याएं बोली तो ये तो थर्टी सिक्स हो जाएगा, नहीं ये हो जाएगा थर्टी एट, क्योंकि लिख रहा हूँ उसी टाइम आत्मा कलप रही होगी किसी किसी, कह रहे ये क्या लिख रहे हो, सम बोला है सम, हाँ ये लो सम लिख दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगी तीस, ये बत्तीस, एक बार और लिख देता हूँ, है ना, ज़्यादा लफड़ा पड़ रहा है, A B C D E, तो ये सी जो आपका चौंतीस है। अब सम संख्याएं बोली यानी कि अगली छत्तीस आएगी और उससे अगली अड़तीस आएगी और इधर आ जाएगी बत्तीस और इधर आ जाएगी तीस, तो ये सारी सम संख्या हैं लगातार वाली, है ना। मैंने क्या किया था, डायरेक्ट लिख दिया था, सम नहीं देखा था, ठीक है, ये गलती आप मत करना, आप समझदार हो, वैसे आप नहीं करते हो, ये तो मुझसे हो जाती है, ठीक है। बी और डी का गुणनफल पूछा है तो बी है आपका बत्तीस और डी है आपका छत्तीस, ठीक है साहब। अब क्या मैं इंटू करने बैठूंगा क्या, नहीं बैठूंगा, मेरे को इकाई अंक का पता है, सारे इकाई अंक अलग आ रहे हैं, तो दो छंग कितना होता है बारह, यानी कि बारह का दो कहाँ दिख रहा है, ये दिख रहा है साहब ऑप्शन नंबर बी में, तो इस ये आंसर हो जाएगा, ठीक है साहब, है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखना, <clears throat> पैटर्न में आगे की संख्या बताओ साहब, पैटर्न आ गया है one zero four, one zero three, ninety nine, ninety, seventy four, और अगला टर्म क्या आएगा आप सभी को पता है, है ना, इसका आंसर सभी को पता भी होगा। देखना है, गैपिंग देखना है, पैटर्न वाले किसी को नहीं आता है तो कुछ नहीं करना है, अंतर लेना है। यहाँ अंतर कितने का है, एक का, यहाँ अंतर कितने का है, चार का, यहाँ माइनस वन, माइनस फोर, यहाँ अंतर कितना है माइनस नाइन। तो आप देख रहे हो कि एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, यहाँ अंतर है सोलह का, ये चार का स्क्वायर। तो देखा आपने एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, तो आप बोलोगे सर पाँच का स्क्वायर आएगा, जो कि होगा माइनस का पच्चीस, है ना। माइनस का पच्चीस करेंगे तो चौहत्तर में से माइनस पच्चीस का चौदह में से पाँच गया नौ, ठीक है साहब। इधर बचा छः, छः में दो गया चार, फोर्टी नाइन कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए दिख रहा है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है साहब। चलो और आपके पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं यहाँ पे। एक और चीज़, <clears throat> best of luck for your upcoming exam. Exam जब भी आए बस तैयारी मत छोड़िएगा, डेली इसको अच्छे से पढ़ते रहिए, है ना। डेली मॉक टेस्ट आ रहा है, और आज एक और काम करना है आपको, आप लोग शेयर भी कर दिया करो यार इसको, है ना, ठीक है। शेयर कैसे करना है, आपको यहाँ से जो लिंक दिख रही है ऐसा वाला, इस पर क्लिक करना है और अपने व्हाट्सएप वगैरह जो ग्रुप हैं जिनमें पढ़ाई के अलावा जो सारी बातें चलती हैं उनमें शेयर कर देना है, ठीक है, ताकि आपके, है ना, ठीक है, इसको शेयर कर देना है। और एक और चीज़, कोई बोल रहा था कि सर <clears throat> हमको तो कोर्स भी ज्वाइन करना है, तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए मैं बता दूं 9753749986 पे संपर्क कर लेना है। अगर किसी को पूरे कोर्स की ज़रूरत है, जो आपके MPTET यानी कि संविदा का पूरा सिलेबस करवाया गया है, 40 वीडियो हैं जो 499 में उपलब्ध हो जाएंगे आपको। 40 वीडियो हैं, पूरा सिलेबस उसमें करवाया गया है, ठीक है। आपके जो सिलेबस के अंदर जितने भी चैप्टर हैं वो सारे चैप्टर उसमें वन बाय वन उसको करवाया गया है, घड़ी वगैरह सारे चैप्टर, ठीक है। तो किसी को ज़रूरत लगे तो ले लेना है, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अच्छे अच्छे कमेंट करते रहिए, लाइक करते रहिए, बिल्कुल आपको डेली सुबह 7 बजे मिल जाता है, है ना वीडियो, ठीक है। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चलिए।